Hello everyone, welcome back to the channel. So आज की इस वीडियो में हम आर्ट कल्चर और हेरिटेज से रिलेटेड जो भी करंट अफेयर रहे हैं उनको देखने वाले हैं। शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। Which among the following cave became India's first geo heritage site? Options में से कौन सी ऐसी गुफा है जो भारत की पहली जियो हेरिटेज साइट बनी है? तो ये साइट है हमारी मामलूह केव। मामलूह केव ये है कहाँ पर? तो ये मेघालय में है। मेघालय में भी ईस्ट खासी हिल्स डिस्ट्रिक्ट में ये केव देखने को मिलती है मेघालय में। ठीक है, ये जो केव है मामलूह केव, या फिर इसे क्रेम मामलूह के नाम से भी जाना जाता है, ये फोर्थ लॉन्गेस्ट केव है इन the Indian सब कॉन्टिनेंट। इसकी लेंथ कितनी है? सात किलोमीटर है और इसे इंक्लूड किया गया है यूनेस्को की फर्स्ट हंड्रेड IUGC geological sites में। IUGC की फुल फॉर्म क्या है? International Union of Geological Sciences. अगले क्वेश्चन पर आते हैं। India's second national model Vedic school has been opened in which city? Bharat का दूसरा राष्ट्रीय आदर्श विद्यालय किस शहर में खोला गया है? तो ये जो है नेशनल मॉडल वैदिक स्कूल ये खोला गया है पुरी में। इंडिया का सेकंड है, ठीक है, राष्ट्रीय आदर्श वेद विद्यालय। और पहला कहाँ पर है? पहला उज्जैन मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PM Modi unveiled 108 feet tall statue of prosperity in which city? Statue of prosperity जो है ये बेंगलुरु में अनवील की गई है बाय प्रधानमंत्री Narendra Modi. Statue of prosperity Bangalore में। ये जो स्टैचू है स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी किसका स्टैचू है? यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये स्टैचू है नद प्रभु कैम्पेगौड़ा, जिन्हें फाउंडर ऑफ बेंगलोर सिटी के नाम से जाना जाता है, या फिर ये फाउंडर ऑफ बेंगलोर सिटी हैं कैम्पेगौड़ा, इनका ये स्टैचू है। इसके अलावा कुछ और स्टैचूज़ जो अभी रिसेंटली न्यूज़ में रहे हैं, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी ये रामानुजा की है और कहाँ पर है? हैदराबाद में। उसके बाद है statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की है गुजरात में, और वर्ल्ड की टॉलेस्ट स्टैचू है ये। और स्टैचू ऑफ नॉलेज ये बी आर अंबेडकर का है लातूर सिटी महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, statue of belief has been installed at which of the following state? तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत सारे बढ़ गए हैं स्टैचू से रिलेटेड। स्टैचू ऑफ बिलीफ जो है ये राजस्थान में इसको इंस्टॉल किया गया है और ये किसका है? लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है स्टैचू ऑफ बिलीफ या फिर विश्वास स्वरूपम। ठीक है, कहाँ इंस्टॉल किया गया है? तो आंसर होगा राजस्थान में। और ये जो है वर्ल्ड के tallest statue of Lord Shiva है, हाइट है इसकी 369 फीट या फिर 112 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's largest reclining statue of Lord Buddha is being built in which state? तो ये जो है इंडिया का largest reclining statue of Lord Buddha ये बिहार में इसे बनाया जा रहा है। ठीक है, और ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी आप देख ही रहे होंगे। अगर पूछा जाए बिहार में भी कहाँ पर, अगर आ जाए स्टेट के अलावा सिर्फ शहर का नाम आ जाए तो याद रखिएगा बोध गया बिहार में, ठीक है, इसको बनाया जा रहा है और built by Buddha International Welfare Mission. इसका साइज़ है 100 feet long and 30 feet high. Amit Shah unveiled Swami Ramanujacharya's statue of peace in which city? Statue of peace जो है इसे श्रीनगर में अनवील किया गया बाय अमित शाह, जो कि हमारे होम मिनिस्टर हैं। स्वामी रामानुजाचार्य या फिर रामानुजा एक इंडियन फिलोसोफर थे। 1017 ईस्वी में इनका बर्थ हुआ था, जन्म हुआ था तमिलनाडु में, ठीक है, और ये भक्ति मूवमेंट से रिलेटेड हैं। स्टैचू ऑफ इक्वालिटी जो है ये भी रामानुजा का है हैदराबाद में, और जो श्रीनगर में अनवील किया गया है वो है स्टैचू ऑफ पीस, वो भी इन्हीं का है। आगे देख लेते हैं, ये वही आपके लिए लिस्टिंग है। स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी किसका है? केम्पेगौड़ा बेंगलोर में, और डिज़ाइन किसने किया? राम वी सुतार ने। स्टैचू ऑफ इक्वालिटी ये रामानुजा का है, हैदराबाद में है, और डी एन वी प्रसाद सतपथी ने इसे डिज़ाइन किया है। फिर है स्टैचू ऑफ नॉलेज, ये बी आर अंबेडकर का, लातूर सिटी महाराष्ट्र में। स्टैचू ऑफ बिलीफ ये लॉर्ड शिवा का है राजस्थान में, और statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel का केवड़िया गुजरात में, और राम वी सुतार ने इसे भी डिज़ाइन किया था। तो ये सभी ये लिस्टिंग आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिएगा या फिर पीडीएफ से भी इसको दो तीन बार रिवाइज कर लीजिएगा, सब याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Mathura Vrindavan to become a carbon neutral tourist destination by. तो ये किसके समय तक कार्बन न्यूट्रल एक टूरिस्ट पर्यटन स्थल इसको बना दिया जाएगा मथुरा वृंदावन को? तो ये जो ड्यू डेट है 2041, ठीक है। यहाँ देख लेते हैं मथुरा वृंदावन कहाँ पर है, यूपी में है, one of India largest pilgrimage centres. और मथुरा वृंदावन के लिए एम क्या रखा गया है? To become a net zero carbon emission tourist destination by 2041, 2041। Mangarh Dham is located in which state? Mangarh Dham जो है ये कहाँ पर लोकेटेड है? राजस्थान में। और न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि पीएम मोदी ने डिक्लेयर किया है इसे नेशनल मॉन्यूमेंट। राजस्थान के यहाँ देख लीजिए, सीएम अशोक गहलोत और गवर्नर हैं कालराज मिश्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, women friendly tourism project has been launched in which state? Women friendly tourism project ये कहाँ पर लॉन्च हुआ है? केरला में। और केरला सीएम कौन है? पिनराई विजयन है, गवर्नर है यहाँ के आरिफ मोहम्मद खान। और केरला को स्टेटहुड की उपाधि 1 नवंबर 1956 को दी गई थी। लोकसभा में सीट केरला की कितनी है? 20, राज्यसभा में है 9 seats. Arittapatti biodiversity heritage site became first biodiversity heritage sites of which state? तो ये जो है तमिलनाडु की बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, UNESCO released a list of dash exclusive and iconic heritage textile craft of India.
यूनेस्को ने कितने exclusive and iconic heritage textile crafts की लिस्ट जारी की है? ठीक है, कितने इसमें क्राफ्ट्स ये शामिल किए हैं यूनेस्को ने? तो आंसर होगा फिफ्टी, पचास। यहाँ पर देख लेते हैं list of fifty Indian iconic textile crafts published by UNESCO, और कुछ इसमें से इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखने हैं। टोडा एम्ब्रॉयडरी एंड सुंगुड़ी, ये कहाँ का है? तमिलनाडु का। इसके अलावा हिमरू वेवर्स, ये हैदराबाद। बंदा टाई या बंधा टाई एंड डाई वेविंग, ये ओडिशा का है। उसके बाद है कुनबी वेव्स, ये गोवा का है। चंबा रुमाल्स, ये हिमाचल प्रदेश का है। और खेस हरियाणा का है। तो इस तरह के कुल फिफ्टी क्राफ्ट्स जो हैं टेक्सटाइल क्राफ्ट्स, इन्हें शामिल किया गया है यूनेस्को के द्वारा, लिस्ट में पब्लिश किया गया है। Home minister Amit Shah unveiled fifty fifteen feet high statue of Jayaprakash Narayan in which state. तो फिर से एक स्टैचू आ गया है, ये पंद्रह फीट ऊंचा है और स्टैचू ऑफ जयप्रकाश नारायण है। कहाँ पर इसे अनवील किया गया है? By home minister Amit Shah. तो ये अनवील किया है बिहार में, और बिहार में भी कहाँ पर? सारण डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, जयप्रकाश नारायण जेपी के नाम से इन्हें जानते हैं, एक इंडियन इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट थे, नोन एज लोकनायक। ये याद रखिएगा, लोकनायक के नाम से किन्हें जानते हैं? जयप्रकाश नारायण को। भारत में एक बहुत बड़ा युवाओं ने जिसमें बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट किया था, इस तरह का आज़ादी के बाद आंदोलन हुआ था, आपने पढ़ा होगा ये जेपी मूवमेंट जिसे कहते हैं। ठीक है, इंदिरा गांधी के टाइम पर वो हुआ था। तो ये एसोसिएट थे उससे भी इन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है उन्नीस सौ निन्यानवे में। ठीक है, और इन्हीं का एक स्टैचू अनवील किया गया है बिहार के सारण डिस्ट्रिक्ट में by home minister Amit Shah. Which state is the top destinations for foreigners foreign tourist in 2021? तो अभी रिसेंटली एक लिस्ट जारी की गई, लिस्ट या मेनली रिपोर्ट जारी की गई मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़्म के द्वारा, और उसमें इस तरह का बताया गया है कि टूरिज़्म जो है इंडिया में कैसा रहा दो हज़ार इक्कीस बाईस के इस टाइम पीरियड में। तो जो टॉप डेस्टिनेशन रहा है फॉर फॉरेनर के जो ट्रैवलर्स हैं ना, उनके लिए जो टॉप डेस्टिनेशन है वो कौन सा है? तो महाराष्ट्र है। ठीक है, अगर राज्यों की बात करें, यहाँ पर डिटेल देख लेते हैं तो इंडिया टूरिज़्म स्टैटिस्टिक्स 2022 ये रिपोर्ट है, इस नाम से रिपोर्ट अभी पब्लिश की गई है, रिलीज़ की गई है, release by vice president Jagdeep Dhankhar. इसमें बताया गया top destination for foreign tourist Maharashtra और तमिलनाडु। ठीक है, मतलब ये स्टेट वाइज अगर देखा जाए तो महाराष्ट्र और तमिलनाडु है। उसके बाद अगर देखिए most popular centrally protected ticketed monuments कौन से हैं जो बहुत ज़्यादा विज़िट किए गए हैं, तो अगर देखें डोमेस्टिक विजिटर्स के लिए तो ये है ताजमहल जो कि यूपी आगरा में है। और अगर फॉरेनर्स के लिए देखें कि उन्होंने मॉन्यूमेंट्स वाइज अगर देखा जाए तो उसमें सबसे ज़्यादा फॉरेनर्स कहाँ गए हैं, तो groups of monuments at Mahabalipuram जो कि है तमिलनाडु में। ठीक है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा विजिट किया है। अगर स्टेट वाइज देखें तो महाराष्ट्र और सेकेंड तमिलनाडु।
फिर देखते हैं नेक्स्ट जो art and culture से रिलेटेड न्यूज़ है, तो कथा गाथा स्वराज की गैलरी इसे इनॉग्रेट किया है अमित शाह ने, कहाँ पर? ग्वालियर में। इसमें डिपिक्ट किया गया है हिस्ट्री ऑफ मराठा रूलर्स, कौन कौन से थे, तो जैसे शिंदिया हैं, गायकवाड़ हैं, होलकर्स, भोसलेज, इन सभी की हिस्ट्री को यहाँ पर डिपिक्ट किया गया है। क्या नाम है इस गैलरी का? गाथा स्वराज की। उसके बाद है अयोध्या दीपोत्सव, इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया गया है for largest display of diyas, और जो कि मिट्टी से बनाए हुए दिया होते हैं वो सबसे ज़्यादा जलाए गए हैं, तो इसीलिए ठीक है। कितने? तो लगभग 15.76 प्लस लाख, तो साढ़े पंद्रह लाख से भी ज़्यादा दिए जलाए गए थे अयोध्या दीपोत्सव में, और इसीलिए इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल किया है। नेक्स्ट दिवाली की बात करें तो न्यूयॉर्क सिटी में दिवाली के दिन पब्लिक स्कूल हॉलीडे ये अनाउंस किया गया फ्रॉम 2023, इसे लागू कर दिया जाएगा। 2023 से दिवाली के दिन न्यूयॉर्क सिटी में पब्लिक हॉलीडे होगा, पब्लिक स्कूल हॉलीडे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Hoysala temple is located in which of the following state. Hoysala temples जो हैं ये कर्नाटका में लोकेटेड है, और न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि तीन होयसाला टेम्पल्स जो हैं उन्हें नॉमिनेट किया गया है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में, जो 2022-23 के लिए लिस्ट है उसमें नॉमिनेट किया गया है। तीन कौन से हैं? तो बेलूर में चेन्नकेशव टेम्पल है, और उसके बाद सोमनाथपुर में केशव टेम्पल है, और हलेबीडू में होयल होयसलेश्वर टेम्पल है। तो ये तीन टेम्पल्स हैं होयसाला टेम्पल जिन्हें नॉमिनेट किया गया है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में। यहाँ पर ये पिक्चर में भी आप देख सकते हैं इन तीनों मंदिरों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following Indian cities has been included in UNESCO global network of learning cities. तो इसमें शामिल किया गया है ऑल ऑफ these, यानी कि वारंगल, थ्रिसूर और नीलांबुर को। First three Indian cities included UNESCO global network of learning cities, और ये तीनों हैं। वारंगल जो है ये तेलंगाना में है, नीलांबुर केरला में है और थ्रिसूर भी केरला में लोकेटेड है। Recently PM Modi inaugurated the first phase of the Shri Mahakal Lok corridor in which of the following city. तो ये जो है उज्जैन में उद्घाटन किया है पीएम मोदी ने पहला फेज़ किसका? श्री महाकाल लोक कॉरिडोर का। यहाँ पर देख लेते हैं श्री महाकाल लोक कॉरिडोर कहाँ पर? महाकालेश्वर टेम्पल उज्जैन, उज्जैन कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। 800 करोड़ कुल लागत इसकी लगाई गई है। महाकाल कॉरिडोर ये फोर टाइम्स लार्जर है then Kashi Vishwanath corridor. ठीक है, अभी कुछ समय पहले तक काशी विश्वनाथ कॉरिडोर न्यूज़ में था वाराणसी का, इससे फोर टाइम्स लार्जर है अब महाकाल कॉरिडोर। महाकालेश्वर टेम्पल यहाँ पर था ना, ये मेंशन हुआ था। तो महाकालेश्वर टेम्पल जो है ये थर्ड ज्योतिर्लिंगा है। टोटल कितने हैं? बारह ज्योतिर्लिंग हैं और ये ज्योतिर्लिंग लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है। तो उन्हीं में से थर्ड ज्योतिर ज्योतिर्लिंग है महाकालेश्वर टेम्पल उज्जैन में।
Which Harappan city became new UNESCO world heritage site of India? तो ये सिटी है धोलावीरा, जिसे शामिल किया गया है। ये फोर्टियथ चालीसवीं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनी है। धोलावीरा एक इंडस वैली सिविलाइजेशन की सिटी है, हड़प्पा की एक सिटी है, हड़प्पा शहर है जो कि भारत में लोकेटेड है। भारत में कहाँ पर है? धोलावीरा गुजरात में। और अगर पूछा जाए गुजरात में भी कहाँ पर है? रन ऑफ कच्छ में। और ये जो सिटी है धोलावीरा, इसकी खोज की थी जगतपति जोशी ने 1968 में आज़ादी के बाद। Other three sites of Gujarat ये कौन सी हैं जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल हैं? पहली है हिस्टोरिक सिटी ऑफ अहमदाबाद, फिर है रानी की वाव पाटन में, और उसके बाद है चंपानेर और पावागढ़। ये तीन साइट्स भी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल हैं जो कि गुजरात में लोकेटेड है। Which temple become India's thirty ninth UNESCO world heritage site? तो ये जो टेम्पल है कौन सा है? रामप्पा टेम्पल है, जो कि thirty ninth UNESCO world heritage site बना था, जो भारत में शामिल, भारत में स्थित है। रामप्पा टेम्पल को रुद्रेश्वर टेम्पल के नाम से भी जानते हैं और इसे रामलिंगेश्वर टेम्पल भी कहा जाता है। लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड ये टेम्पल है। कहाँ पर है? पालमपेट, तेलंगाना में ये स्थित है। किसके द्वारा बनवाया गया था? जनरल रिचर रिचिलरा रुद्र के द्वारा ये बनाया गया था थर्टीन्थ सेंचुरी में। और किस डायनेस्टी के समय? तो काकतीय वंश जो था, काकतीय डायनेस्टी थी, उस समय पर इसको बनवाया गया था रामप्पा टेम्पल को। ठीक है, टोटल साइट्स कितनी है भारत में? फोर्टी हैं। थर्टी नाइन्थ ये है और फोर्टियथ कौन है? धोलावीरा है, जो हमने पीछे देखा था। तो total UNESCO world heritage site Bharat में चालीस हैं। इनमें से बत्तीस जो है वो कल्चरल साइट्स हैं, सात नेचुरल साइट्स हैं और एक मिक्स्ड साइट है। यूनेस्को के बारे में देख लेते हैं। फुल फॉर्म इसकी क्या है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Garba is the folk dance from folk dance form of which state? तो गरबा जो है गुजरात का एक फोक डांस है। और हम बात क्यों कर रहे हैं इसकी? क्योंकि इंडिया ने नॉमिनेट किया है गरबा को for UNESCO intangible heritage list. ठीक है, intangible cultural heritage in India कितने हैं टोटल? फोर्टीन है। लेटेस्ट जो है वैदिक चैंटिंग है, योगा है, दुर्गा पूजा है। और अगर आपको सिर्फ जानना है इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज के बारे में तो इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो भी अलग से चैनल पर अपलोड की गई है, तो आप उसको देख सकते हैं, वहाँ सारे बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which city has joined the UNESCO's network of creative cities? तो ये कौन सी सिटी है? श्रीनगर है। आ, देख लेते हैं थोड़ा लिस्ट, मतलब एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। श्रीनगर जो है ये समर कैपिटल है जम्मू कश्मीर की और इसे UNESCO UNESCO's network of creative cities में शामिल किया गया है। किस कैटेगरी में? तो city of craft and folk art में इसको शामिल किया है। अदर सिटीज़ जो शामिल हैं इसमें कौन सी है? जयपुर है जो क्राफ्ट एंड फोक आर्ट इसी कैटेगरी में है, 2015 में इसे शामिल किया गया था। फिर उसके बाद वाराणसी है क्रिएटिव सिटी ऑफ म्यूज़िक में, 2015 में इसे भी शामिल किया गया था। और चेन्नई है क्रिएटिव सिटी ऑफ म्यूज़िक में, इसे 2017 में UNESCO's network of creative cities में शामिल किया गया था।
UNESCO has added which of the following festival to the intangible cultural heritage list. तो ये कौन सा है? दुर्गा पूजा है, जिसे रिसेंटली और सबसे लेटेस्ट है जिसे शामिल किया गया है। अ, कोलकाता की Durga Puja has been added to UNESCO's intangible cultural heritage list. Total कितने? 14 हैं, पहले भी हमने बात की थी। और, अ, कुछ इंपॉर्टेंट, नवरोज़ जो है 2016 में इसे, इसे शामिल किया था, रामलीला को 2008 में, योगा को 2016 में, कुंभ मेला को 2017 में। World's largest religious monument will open in which state? तो ये कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में दुनिया का लार्जेस्ट रिलीजियस मॉन्यूमेंट इसे ओपन किया जाएगा, ठीक है। और, um, क्या है ये? टेम्पल ऑफ वैदिक प्लानिटेरियम है, location Mayapur West Bengal, dedicated to Hindu deities Radha Madhav. Next question है, which states living root bridges has been included in the tentative list of world heritage site. तो लिविंग रूट ब्रिजेस कहाँ की ये खासियत है? मेघालय की, ठीक है। और, um, अ, मेघालय में जिंग किंगजरी के रूप में भी जानते हैं, मैं प्रोनाउंस नहीं कर पा रही हूँ ठीक से, तो आप मैनेज कर लीजिएगा, या फिर आप बेहतर है लिविंग रूट ब्रिज ये याद रखिए। अ, ये बस इसलिए देख लीजिए ताकि कभी एग्जाम में ये वर्ड आ जाए तो आपको पता हो किस बारे में बात हो रही है। इसे ऐड किया गया है, लिविंग रूट ब्रिज को ऐड किया गया है यूनेस्को की world heritage site, uh, tentative list में। यूनेस्को 16 नवंबर 1945 को स्थापना हुई थी, पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है। Director general Audrey Azoulay. Anang, Anangtal lake is located in which state और यूटी? तो अनंगताल लेक जो है ये दिल्ली में, अ, लोकेटेड है। अ, दिल्ली में भी मेहरौली में ये स्थित है। Created by Tomar king Anangpal second, कब? 1060 एडी में। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अनंगताल लेक जो है इसे डिक्लेयर किया है मॉन्यूमेंट ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस के रूप में। Fortieth edition of the Hunar Haat has been organised in which city? Hunar Haat का फोर्टियथ एडिशन मुंबई में ऑर्गेनाइज किया गया। और हुनर हाट ये एक प्लेटफॉर्म है to preserve, protect and promote local artisans and craftsman. इसे इनॉग्रेट किया गया by information and broadcasting, youth affairs and sports minister that is Anurag Thakur. Theme क्या थी इसकी? हुनर हाट जो है फोर्टियथ एडिशन, थीम इसकी है vocal for local and best from waste. और जो फोर्टी फर्स्ट हुनर हाट है ये कहाँ पर होने वाला है? उत्तर प्रदेश में। Tenth century stone statue of goat head Yogini has been brought back to India from which country? तो ये जो है इंडिया में यूके से वापस लेकर आया गया है। टेंथ सेंचुरी का स्टोन स्टैचू है किसका? गोट हेड योगिनी का। और इसे, अ, यूपी में एक लोखारी विलेज है, वहाँ के एक टेंपल से चोरी हुआ था और अब यूके से इसे वापस इंडिया में लाया गया है। Rakhigarhi, one of the oldest Harappan sites, is located in which Indian state? Rakhigarhi कहाँ पर है? हरियाणा में लोकेटेड है। और क्यों अभी बात हो रही है इसकी? क्योंकि यहाँ से 5000 साल पुरानी ज्वेलरी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री पाई गई है, ठीक है।
राखीगढ़ी की बात करें तो भारत में largest archaeological site of the Harappan civilization है और हिसार डिस्ट्रिक्ट हरियाणा में ये लोकेटेड है। Archaeological site Asurgarh is located in which state? Asurgarh जो है उड़ीसा में लोकेटेड है और उड़ीसा के भी कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट जो है यहाँ पर न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि कार्बन डेटिंग यहाँ पर हुई है। ये उड़ीसा की ओल्डेस्ट फोर्टिफाइड सेटलमेंट पता चला है इसके ज़रिए और इसी से ये पता लगाया गया है कि नाइन्थ सेंचुरी बीसी का ये है, ठीक है, आयरन एज का संबंध असुरगढ़ फोर्ट से है। PM Modi inaugurated redeveloped Kalika Mata temple in which state? Kalika Mata temple इसे गुजरात में री रीडेवलप किया गया है। um, कहाँ पर है Kalika Mata temple? Pavagadh hill, Panchmahal district, Gujarat में और पीएम मोदी ने इसे इनॉग्रेट किया है। PM Modi unveils statue of freedom fighter Alluri in which state? ये जो है आंध्र प्रदेश में अनवील किया गया है statue of freedom fighter Alluri. Alluri Sitaram Raju एक इंडियन फ्रीडम फाइटर थे, आंध्र प्रदेश में ही इनका जन्म हुआ था और इन्हें मेनली रंपा रिबेलियन के लिए जाना जाता है। 1922 में ये हुआ था रंपा विद्रोह। Which Indian city has been included in the list of the world's greatest places of 2022? तो इसमें अहमदाबाद को शामिल किया गया है world's greatest places of 2022। Top 50 world greatest places of 2022 list ये किसने इंट्रोड्यूस की? टाइम मैगजीन के द्वारा की गई और इंडिया से इंडियन स्टेट केरला और इंडियन सिटी अहमदाबाद इन्हें शामिल किया गया है। अहमदाबाद जो है इंडिया का first UNESCO world heritage site भी है। Defence minister Rajnath Singh unveiled statue of Marwari warrior Durgadas Rathore in which city? तो ये जो स्टैचू है इसे जोधपुर में अनवील किया गया है। स्टैचू ऑफ वीर दुर्गादास राठौड़ कहाँ पर? जोधपुर, राजस्थान में। Which state government decided to develop one Sanskrit speaking village in each district? तो ये डिसाइड किया गया उत्तराखंड के द्वारा। Which city has been nominated as first ever SCO tourism and cultural capital for 2022-23? तो ये जो है वाराणसी डिक्लेयर की गई है SCO tourism and cultural capital. Where are the Kanheri caves located? Kanheri caves हैं मुंबई में और recently tourism and culture minister doctor G Kishan Reddy इन्होंने इनॉग्रेट किए हैं amenities at Kanheri caves. Kanheri caves ये group of caves and rock cut monuments हैं, कहाँ पर? मुंबई, महाराष्ट्र में। India's first private train service flagged off under which scheme? तो ये है हमारी भारत गौरव स्कीम। भारत गौरव ट्रेन ये इंडिया की फर्स्ट प्राइवेट ट्रेन सर्विस है अंडर भारत गौरव स्कीम, जिसे फ्लैग्ड ऑफ किया गया है between Coimbatore and Shirdi. Bharat Gaurav trains will showcase India's rich culture, heritage and historical places. ये जो इनिशिएटिव है रेलवे मिनिस्ट्री का है, 2021 में शुरू किया गया था भारत गौरव स्कीम और इसी के तहत भारत गौरव ट्रेन पहली प्राइवेट ट्रेन सर्विस इसे शुरुआत किया गया, हरी झंडी दिखाई गई।
World's largest Harappan culture museum to be set up in which state? तो इसे हरियाणा में सेटअप किया जा रहा है और हरियाणा में भी कहाँ पर? राखी गढ़ी में, ठीक है। Which of the following institutions published Hindi descriptions of India's heritage sites on World Heritage Center website? तो ये जो है यूनेस्को के द्वारा हिंदी डिस्क्रिप्शंस पब्लिश किए गए हैं। UNESCO agreed to publish uh, Hindi description of India's UNESCO World Heritage Sites on WHC website. तो ये किया गया है कि WHC website पर जो भी इंडिया के यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स का डिस्क्रिप्शन होगा वो हिंदी में भी मेंशन किया जाएगा और इसे वर्ल्ड हिंदी डे के दिन डिक्लेयर किया गया। Who launched Pandit Jasraj cultural foundation recently? तो ये जो फाउंडेशन है नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च किया, इसे लॉन्च किया गया। पंडित जसराज ये इंडियन क्लासिकल वोकलिस्ट हैं और इनकी बर्थ एनिवर्सरी के दिन लॉन्च किया गया पंडित जसराज कल्चरल फाउंडेशन। पंडित जसराज को पद्म भूषण 1990 में मिल चुका है और पद्म विभूषण 2000 में दिया जा चुका है। नेक्स्ट है हमारे पास धरोहर, एक national museum of customs and GST है जिसे गोवा में ओपन किया गया है और dedicated by finance minister Nirmala Sitharaman, ठीक है। Dharohar national museum of customs and GST Goa में। उसके बाद है Rani Gaidinliu tribal freedom fighters museum, इसका फाउंडेशन स्टोन मणिपुर में रखा गया है by home minister Amit Shah. Pochampally village Telangana में इसे सेलेक्ट किया गया है as one of the best tourism villages selected by United Nations World Tourism Organization. Next है पीएम मोदी ने इनॉग्रेट किया है जगत गुरु श्री संत तुकाराम महाराज शिला मंदिर, कहाँ पर? पुणे महाराष्ट्र में। तुकाराम कौन थे? सेवनटीन्थ सेंचुरी के मराठी पोएट और हिंदू सेंट ये थे। Heritage centre of IAF, Indian air force का हेरिटेज सेंटर ये कहाँ पर? चंडीगढ़ में सेटअप किया जाएगा। और नेक्स्ट है India international centre for Buddhist culture and heritage, इसकी फाउंडेशन स्टोन लुम्बिनी नेपाल में रखी गई है और किसके द्वारा? पीएम मोदी के द्वारा। इंटरनेशनल ट्रैवल अवार्ड 2023 ये किस लिए दिया जाता है? For best destination for culture, और वेस्ट बंगाल ये अवार्ड जीता है इंटरनेशनल ट्रैवल अवार्ड 2023। और ये क्वेश्चन है लास्ट में आप लोगों के लिए, Hoysala temple is located in which of the following state? Options हैं केरला, असम, गुजरात या फिर कर्नाटका। तो इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और इसी के साथ हमारी आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। I hope आपको पसंद आई हो। Thank you so much watching the video. जय हिंद।